आधी रात को पुलिस वालों को तो आपने अक्सर देखा होगा, क्योंकि इनका काम ही लोगों की हिफाजत करना है, चोर, उचक्कों, लफंगों और बदमाशों से बचाना है। लेकिन तस्वीर में जो दिख रहे हैं वो कोई सिपाही नहीं है, ना ही किसी थाने के दारोगा हैं, बल्कि रांची जोन के डीआईजी अनूप बिरथरे हैं। उनके साथ रांची के एसएसपी कौशल किशोर भी बड़ी शिद्दत से ड्यूटी कर रहे हैं। इन अफसरों ने खुद मोर्चा संभाल लिया है। अचानक पुलिस महकमे के इतने बड़े अफसर का रात में खुद गाड़ियों की चेकिंग करना और पुलिसकर्मियों को समझाना चौंकाता है। लेकिन आपको हैरत होगी कि आईजी से लेकर एसएसपी तक खुद सुरक्षा की जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली है और रात दिन अपना फर्ज निभा रहे हैं। इसके पीछे वजह मुख्यमंत्री hemant soren की फटकार और फरमान है, जिसे तामील करने के लिए पुलिस रेस है।
मुख्यमंत्री hemant soren के कड़े तेवर के बाद पूरा पुलिस महकमा अलर्ट पर है और खुद रांची के डीआईजी अनूप बिरथरे देर रात करीब 1 बजे रांची की सड़कों पर घूमते हुए दिखे। जिस तरह से मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा था कि अगर कार्रवाई नहीं हो और अपराध बढ़ा तो अब अधिकारियों की बारी है, वह नपेंगे। तो इसका जो मुख्यमंत्री का निर्देश के बाद अब जमीन पर यह पूरी कार्रवाई देखने को मिल रही है।
ठीक है, रांची पुलिस के द्वारा लगातार जो है शहर में एंटी क्राइम चेकिंग रात में ऐसे लगभग 20 पोस्ट्स की पहचान करके की जा रही है और सीनियर अफसरों के द्वारा भी लगातार इसका एक तरीके से कह सकते हैं सुपरविज़न किया जा रहा है, जिससे कि प्रभावी रूप से जो है चेकिंग की जा सके। इस दौरान जो है एक आधा स्थानों पर इस प्रकार की भी स्थिति मिली जहां पर कुछ बार वगैरह खुले हुए थे समय के बाद भी, उनके विरुद्ध भी विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। और इसके अतिरिक्त जो भी ड्रंक एंड ड्राइव के भी कुछ मामले मिले हैं उनमें भी गाड़ी को जब्त किया गया है और उनके ऊपर भी जो है कानूनी कार्रवाई निश्चित तौर पर की जाएगी। और सभी को यह मैसेज देना चाहेंगे आपके माध्यम से कि जो भी रांची के नागरिकगण हैं वो रात्रि में जब भी अगर बाहर निकलते हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि शराब पी करके नशे की स्थिति में कभी भी वाहन ना चलाएं। वो न केवल आपके लिए, आपके परिवार के लिए, बाकी पूरे समाज के लिए वो घातक होता है। इसके अलावा रांची पुलिस हमेशा जो है वो एक्टिव है और दिन में भी चेकिंग चला रही है और रात्रि में भी चेकिंग चला रही है।
राज्य में बढ़ते अपराध से मुख्यमंत्री hemant soren काफी नाराज हैं। कुछ दिन पहले डीजीपी समेत तमाम बड़े अफसरों की मीटिंग में उन्होंने साफ साफ और सख्त लहजे में कह दिया, विधि व्यवस्था को दुरुस्त करे, नहीं तो संबंधित अधिकारी बख्शे नहीं जाएंगे। इसके लिए उन्होंने director general of police Ajay Kumar Singh को 15 दिनों की मोहलत दी है। झारखंड में इन दिनों अपराधियों का मनोबल और हौसला इस कदर परवान चढ़ चुका है कि उन्हें खाकी का खौफ मानो गायब सा हो गया हो। aman sahu के गुर्गों ने तो डीएसपी तक पर गोलियां बरसाकर खुलेआम चुनौती दे डाली। संगठित अपराध का सिक्का पूरे राज्य में जम चुका है। जेल अपराधियों का अड्डा बन गया है। वहीं से गैंग ऑपरेट हो रहे हैं। रंगदारी, हत्या, धमकी और बलात्कार की घटनाओं पर लगाम नहीं कसी जा रही है। अफसर, कारोबारी और आम आवाम इनके दबदबे और सिकंजे से हलकान है। खैर, राज्य के मुखिया hemant soren ने जब खुद 15 दिनों की मोहलत दी है तो देखना है कि विधि व्यवस्था इतने दिनों में कितना दुरुस्त होती है और उनके फरमान और सख्ती का कितना असर होता है।
जिस तरह से राजधानी रांची के शहरी और ग्रामीण इलाकों में अपराधी अपना साम्राज्य कायम कर रहे थे, अब यह खाकी वर्दी को भी नहीं पहचानने लगे थे, डीएसपी पर ही गोली चला दी थी। इस घटना के बाद से लगातार पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठ रहे थे और लोग असुरक्षा की भावना लोगों में जग रही थी। इसे देखते हुए मुख्यमंत्री hemant soren ने कड़ा निर्देश सूबे के पुलिस मुखिया डीजीपी को दिया और कहा कि जब हमने नहीं रोका तो आप कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं, आखिर कैसे अपराधी खुलेआम वारदात को अंजाम दे रहे हैं। इस घटना के बाद पुलिस महकमा को देखा जा रहा है कि मुख्यमंत्री hemant soren के जो निर्देश दिया, आदेश दिया कि कड़ी कार्रवाई करे और सख्ती से अपराधियों से निपटे। उसके बाद तो रांची की सड़कों पर खुद जो वरीय पुलिस अधिकारी हैं वह सड़क पर दिख रहे हैं, डीआईजी हो, एसएसपी हो, देर रात अंधेरे में। अब देखना होगा कि यह क्या अमूमन हमेशा इसी तरह से रांची शहर की सुरक्षा चाक चौबंद होगी, क्योंकि 20 से 30 जगहों पर सुरक्षा कर्मियों को तैनात किया गया है, देर रात भी वह तैनात रहेंगे और तमाम आने जाने वाले लोगों पर नजर रखेंगे। तो कहीं ना कहीं देखना होगा अब कि क्या मुख्यमंत्री hemant soren की फटकार के बाद पुलिस जिस तरह से हरकत में आई है या आम दिनों भी जारी रहेगा या कुछ दिनों के बाद फिर पुलिस सुस्त पड़ जाएगी और अपराधियों का साम्राज्य बना रहेगा। फिलहाल the news post में इतना ही। अपने सहयोगी संतोष के साथ Sameer, the news post, Ranchi.